जैश्री राधे, पुझे श्री सद्गुर्दे भगवान के चर्णों में प्रणाम आज पुझे श्री भाई जी कहते हैं भगवान का नाम भगवान का ही अभिन्न स्वरूप है और वह भगवान की ही शक्ति से भगवान से भी अधिक शक्ति शाली और एश्वर्यवान है जैसे किसी महान वैभव शाली समराट को अपने खजाने की असंख्य धनराशी की संख्या का पता नहीं रहता इसी प्रकार नामी भगवान भी अपने नाम की अनंत गुणावलियों का पता रखना नहीं चाहते यह भी उनका एक महान गुण है भगवान के जिस मंगल में नाम से पंचम पुरुशार्थ रूप भगवत प्रेम की प्राप्ति हो सकती है उसके बदले में मुक्ष की चाह करना भी प्रेमियों ने कामना माना है अतेव लोग पर लोग की किसी भी छुद्र महान कामना में नाम का प्रियोग करना एक प्रकार से अविवेक या मुर्खता ही है लोग पर लोग के जो भोग हैं सभी दुखियोनी और विनाशी हैं ऐसे मधुर विश रूप विश्यों की चाह करना और नाम के बदले में उन्हें चाहना महान मुर्खता है तुलसी दास हरी नाम सुधात जी सठ हटी पियत विशे विश मांगी अतैव बुद्धिमान और अपना यथार्थ कल्यान चाहने वाले पुरुष का यही करतव वे है कि वे अपने जीवन को भगवन नाम में बना दे और नाम के फलसरूप उत्तरोत्तर बढ़ती हुई नाम निश्ठा की ही कामना करें यही नाम का आदर है और इसी भाव से नाम का सेवन भी करना चाहिए परन्तु जब तक यह भाव जागरत ना हो तब तक किसी भी भाव से किसी भी सतकामना को लेकर नाम का आश्रे लेने में कोई आपत्ती नहीं है ऐसा करना मूर्खता होने पर भी पाप नहीं है वरम कर्तव्य है अवश्य ही जिसमें किसी दूसरे का जरा भी अहित होता हो और परिणाम में अपना भी अहित होता हो ऐसे किसी कारे की सिद्धी के लिए भगवान के नाम का प्रियोग कभी नहीं करना चाहिए जब तक भगवान के नाम में रती ना पैदा हो जाए तब तक रुची के साथ भगवान का नाम लेना चाहिए भगवान का नाम नित्य मधुर और दिव्य अमरित रूप है उधारन के लिए मिश्री मीठी होने पर भी पित्त के रोगी की जीब कडवी होने के कारण मिश्री कडवी लगती है परन्तु मिश्री पित्त नाश की दवा है मिश्री के सेवन से पित्त का शमन होने पर जब जीब का कडवापन मिठ जाता है तब मिश्री मीठी लगने लगती है क्योंकि वह मीठी ही है इसी प्रकार पूर्व संचित कर्म फल के कारण हमारी दूशित व्रत्ती जब तक भगवान के नाम के माधुर्य का अनुभव नहीं करती बलकि उसे कडवा समझती है तब तक दवा के रूप में जबरदस्ती उसे लेते रहना चाहिए लेते लेते कर्म मल का शमन होते ही भगवान की सहज नाम माधुरी का स्वादाने लगेगा परन्तु यह समरण रखना चाहिए कि नाम का आश्रे कल्यूग में सबसे बड़ा आश्रे है इस एक ही आश्रे से सर्वांगीन पूर्ण सफलता प्राप्त हो सकती है अतेव नित्य निरंतर नाम का सेवन करना चाहिए जहां तक बने नाम का सेवन नाम प्रेम की व्रद्धी के लिए ही करना चाहिए किसी भी लौकिक पारलौकिक इच्छा की पूर्टी के लिए नहीं नाम का फल अचिंत्य और अमुल्ले है उनकी वास्त्विकता पर ध्यान ना देकर उसमें भरे वास्त्विक सत्य को ग्रहन करना चाहिए नाम का जब मानसिक, उपांशु और वाचक तीन तरह से हो सकता है नाम जब में जितनी सूछमता हो उतना ही वह श्रेष्ट है पर नाम कीर्टन में जितना ही वानी का सपष्ट उच्चारण और उदगोश हो उतना ही श्रेष्ट है अपनी अपनी स्थिती और रुची के अनुसार जब कीर्टन करना चाहिए भगवान के सभी नाम समान महत्व रखते हैं किसी भी नाम में उच नीच का भाव न रखकर अपने लिए जो भी नाम विशेश प्रीतिकर और रुची कर जान पड़े उसी का जब कीर्टन करना चाहिए यद्दपी समस्त भगवन नामों की महिमा समान ही है तथा भी जो नाम अपने को प्रिय है उनके कीर्टन से अनायास ही अपने अभिश्ट मनोरत की सिध्धी हो जाती है विभिन रुची वाले लोगों का करमशे सभी नामों में प्रेम संभव हो जाता है फिर वे सभी नाम उन्हें प्रिय हो जाते हैं अतयव, भगवान के जिस नाम या जिन नामों में अपना मन लगता हो, उसी का जब करें, परंतु नाम जब करने वाले के लिए यह परम आवश्यक है कि वे प्रति दिन नियम पूर्वक अधिक से अधिक संख्या में नाम जब अवश्य करें, इस नियमित जब के अतिरिक्त द दिन रात बिना संख्या के नाम जब होता रहे। इसके लिए सावधानी के साथ प्रयत्न शील रहे। नियमित संख्या के नाम जब का द्रड़ नियम होने से उतना जब तो प्रति दिन पूरा हो ही जाएगा। नहीं तो नियम ना रहने पर किसी भी अनावश्यक कार्य में समय लग जाएगा जो सबसे पहले करने योग्य तथा सबसे अधिक महत्पूर्ण करतव्य हैवं जीवन में अती आवश्यक कार्य है वह नाम जब छूट जाएगा मन दोका दे कर समझा देगा कि नियम थोड़े ही है यह बहुत जरूरी काम है इसे कर लेना चाहिए फिर वियर्थ की बादचीत भी जरूरी काम हो जाएगी परन्तु बड़ा नियम होने पर उतना समय नाम जब में अवश्य लगेगा और नाम जब होने से भगवान के साथ प्रत्यक्ष संबंद कम से कम एक अंग जीब का तो बना ही रहेगा उतने समय तक वानी का केवल संयम ही नहीं होगा वानी का यथार्थ सदुपियोग होगा क्योंकि वानी का सदुपियोग भगवान के नाम गुण गान में ही है उतने समय तक प्रमाद वश होने वाले मिथ्या भाषन पर निंदा से रक्षा होगी कम से कम वियर्थ भाषन से जीब की रक्षा होगी प्रमाद युक्त वानी के कारण होने वाले दुष परिणामों से बचाव होगा और नाम जप रूप सबसे महान लाप प्राप्त होगा लगातार नियमिजप होने से वानी का वैसा अभ्यास हो जाएगा जिससे वानी सहज ही अपने आप नाम जप करती रहेगी इससे फिर मन भी लग जाएगा तुलसेदास जी कहते हैं सकल अंग पद विमुख नात मुख नाम की ओट लई है मेरे सारे अंग आपके चर्णों से विमुख है केवल जीब ने नाम की ओट ले रखी है स्वामी श्री हरिदास जी नियमे तीन लाख नाम जब प्रती दिन करते थे इससे उनको डिगाने के लिए आई हुई वैश्या उनका तो कुछ बिगार कर ही नहीं सकी स्वयम उसी का उधार हो गया स्वरगिय पंडित श्री मोती लाल जी नहरू के द्वारा पूर्व अभ्यास वश मृत्यू के कुछ पहले से ही गायतरी जप होने लगा था इसी प्रकार पूर्व अभ्यास विश्व कवी श्री रविंदर नात ठाकुर के पिता श्री द्विजेंदर नात ठाकुर बाहाय चेतना शुन्य अवस्था में आसन लगा कर बैठ गये थे और गायतरी जप करने लगे थे नाम का अभ्यास होने पर अंतकाल में भगवान का नाम आ जाता है और अंतकाल की स्थिति के अनुसार उसे सहज ही भगवत प्राप्ती हो जाती है अतयव प्रति दिन नियमित संख्या में नाम जप अवश्य करना चाहिए किया जाए तो आसानी से एक लाख नाम जप प्रति दिन हो सकता है मनुष्य दिन भर बोलता नहीं है उसकी जीव अधिकांश्ते समय खाली रहती है वह यदि चाहे और इसमर्ण रखे तो आसानी से दिन भर में चलते फिरते एक लाख नाम जप कर सकता है नहीं तो 21,600 की संख्या पूरी कर ही लेनी चाहिए दिन भर में ओसत इतने श्वास आते है अतर इतना जप होने पर प्रतिश्वास एक नाम का जप हो जाएगा जैश्री राधे जैश्री राधे